आप लोगों को भी स्मार्टफोन से वीडियो रेकॉडिंग करना काफी ज़्यादा पसंद है या फिर आप लोगों को व्लोगिंग करना काफी ज़्यादा पसंद है वो भी सिर्फ अपने स्मार्टफोन से और कोई एक बजट स्मार्टफोन हो तो और भी बड़ी बात हो जात आने वाला है तो उसके लिए आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना आज के इस वीडियो के अंदर में आप लोगों से बात करने वाला हो नोक्या 8.1 के बारे में यह फोन लॉंच हुआ था 46,000 रुपीज के प्राइज में लेकिन अब इसके जो प्राइसिंग है न वो कम होकर आ चुके 15,000 रुपीज की और अगर आप लोगों को वीडियो रेकॉर्डिंग करना पसंद अपना स्मार्टफोन से वह भी आप लोगों को कोई इसा बज़र स्मार्टफोन चाहिए तो इस फोन के कुछ आया है इस बेसिक स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं जैसे कि इस फोन के अंदर आप लोगों को 6.2 इंचेस की फुल एच्डी प्लस रिजलिशन वाले का पेस लसीडी पैनल मिलती है और यह जो पैनल हुँ एच्डीर 10 को भी सपोर्ट करती है और इसका जो लुक्स है ना दोस्ते हो भी काफी साथ प्रीमे में दोनों साथ आपको ग्लास बॉड़ी मिलते हैं और अलुमिन्यूम की फ्रेम भी और उससे अपके साथ में आप लोगों को इसके अंदर 3500 एमेज की बड़ी बैटरी मिलते है 18W का फार्चर भी बॉक्स के अंदर मिल जाता है और उसके साथ में आप लोगों को इस फोन के अंदर 710 का स्नापड्राइकन का चिपसेट मिलता है तो जो इस फोन के हाडवे स्पेसिफिकेशन है वह 15,000 रुपीस के सबसे बहुत ही जादा कमाल किये और इन सभी चीजहों के साथ में आप लोगों को इस इक्सल का सेल्फी कैमेरा इस फोन की जोस्तों इमेज क्वालटी है नहों वही बहुत साथ हैं पर उस्सेबी का वीड़ीय रेकॉडिंञ है नहीं जोस्तों वो है इस फोन के अंदर आप लोगोंगों को वीडियो रेकॉडिंग ले सारी फीचरश देखने को मिल जाएंगे यहां से आप लोग वह 4K वीडियो रेकॉडिंग भी कर सकते हो और आजकाल के सारे फोन से इस प्राइज रेंज चे अंदर 4K वीडियो रेकॉर्डिंग कर सकते है लेकिन वह सारे समार्टफॉन 16 to 9 एसपक्ट रेशियों के साथ में 4K रेकॉड करते हैं और वहीं पर जो आप नोक्या 8.1 ना दोस्तों वह 18-29 रेशियों के एसपक्ट रेशियों के साथ में 4K वीडियों रेकॉड कर सकता है तो यह भी स्प्राइज रेंज के सबसे काफी बड़ी बद हो जाती है और आप एलेक्राणिक इमेज टेविलाजेशन और जो ऑई-एस के स्टेविलाजेशन है वह यह से बहुत ही ज़्यादा कमाल की है और यह जो फीचर है ना दोस्तों वह काफुल लोगों को सिर्फ और सिर्फ ज़्यादा करके प्रीमियम स्मार्टपोंस में ही देखने को मिल जाता ह यानि कि अल्मोस आप लोगों को 30,000 के एरण आप लोगों को पैसे खर्च करने ही पड़ेंगे आप लोगों को अगर फोन के अंदर OIS चाहिए तो अंडर 30,000 अल्मोस 90% स्मार्टपोन के अंदर आप लोगों सिर्फ याइसी देखने को मिल जाता तो यह भी बहुत ही कमाल के बात हो जाती है कि आप लोगों को OIS 15,000 रुपिस के प्रैस रेंज में मिल रहा है और उसी के साथ में आप लोगों को इस पोन के अंदर एक ओजो पर फोकस कर रहे हो तो उसी के साथ में जो जितने भी सारे बैक्रांड नॉइसेस होते हैं वह सारे के सारे अपना फिर रेडियूस हो जाते हैं और आप लोगों को सिर्फ पर्टिकुलर फोकस्ट परसंड की अच्छे से क्लियर सुना देती है यह जो फीचर है ना दोस्तों में दुसरा कोई आदमी बात कर रहा है या फिर कोई भी एक बैक्रांड नॉइस है किसी भी आनिमल्स के तो वो जो ऑडियो होती है ना दोस्तों बहुत ही हत तलग क्रेडियूस हो जाती है और आप लोगों को व्लॉगिंग के टैम पर बहुत ही जदा यूसफूल होने वाल अगर आप लोगों को वीडियो को लाइक और शैर कर देना चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना क्यूंकि मैं आप लोगों के लिए डेली ऐसे इंटरेसिंग वीडियोस लाते रहता हूँ